Good morning students, class eighth के मैथ के इस लेक्चर में हम लोग स्क्वायर रूट्स पढ़ेंगे, वर्गमूल के बारे में। हम लोग इससे पहले स्क्वायर पढ़ चुके हैं कि किसी नंबर का स्क्वायर हम लोग कैसे निकालते हैं। कॉलम मेथड और डायगोनल मेथड भी पिछले लेक्चर में हम लोग पढ़े थे। Square roots, the square root of a number x is that number which when multiplied by itself gives x as the product. किसी नंबर x का स्क्वायर रूट वो नंबर होगा जिस नंबर को उसी नंबर से हम लोग मल्टीप्लाई करें तो प्रोडक्ट हमको x obtained हो, प्राप्त हो। We denote the square root of a number x by, अब इस तरह से हम इंडिकेट करते हैं। कोई नंबर x है उसका स्क्वायर रूट लिखना है तो हम ऐसे लिखते हैं square root of number x। अब यहाँ पे कुछ एग्जांपल दिया हुआ है क्लियरली। अब ये स्क्वायर रूट फोर, तो फोर का स्क्वायर रूट क्या होगा, टू होगा। इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग टू को अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा, ठीक है। वही हम लोग अभी ऊपर डिफिनेशन में देखे हुए थे। उस तरह स्क्वायर रूट ऑफ नाइन क्या होगा, थ्री होगा। स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन क्या होगा, फोर होगा। इसी तरह से बाकी नंबर हम लोग लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग बार बार स्क्वायर रूट नहीं पढ़ के सिर्फ रूट बोल सकते हैं, ठीक है। Root four equal to root nine equal three. अब यहाँ पे हम वन से लेकर टेन तक के नंबर का स्क्वायर लिखे हुए हैं और फिर जो नंबर हमारा ऑब्टेंड हुआ है परफेक्ट स्क्वायर नंबर, उसका स्क्वायर रूट निकाले हुए हैं। तो इसको पहले थोड़ा आप लोग समझिए। वन का स्क्वायर, इसका मतलब ये हुआ कि वन को हम लोग वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा। और वन का अगर स्क्वायर रूट निकालेंगे तो वन ही होगा, ठीक है। उस तरह टू का स्क्वायर क्या होगा, तो टू मल्टीप्लाई टू फोर हो जाएगा और फोर का स्क्वायर रूट क्या होगा, तो टू होगा। इस तरह थ्री का स्क्वायर क्या होगा, तो थ्री इंटू थ्री नाइन हो जाएगा और नाइन का स्क्वायर रूट क्या होगा, थ्री हो जाएगा। इस तरह से फोर का स्क्वायर करेंगे हम लोग तो फोर को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्सटीन आएगा और सिक्सटीन का रूट क्या होगा, फोर हो जाएगा। उसी तरह से फाइव का स्क्वायर, तो फाइव मल्टीप्लाई फाइव ये ट्वेंटी फाइव आएगा और ट्वेंटी फाइव का रूट क्या होगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे सिक्स का निकाला हुआ है, सेवन का, एट का, नाइन का और टेन का। बाकी आप लोग क्या कीजिएगा, इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक का भी इस तरह से स्क्वायर और जो नंबर आएगा परफेक्ट स्क्वायर नंबर उसका स्क्वायर रूट निकाल लीजिएगा और वन से लेकर ट्वेंटी तक के स्क्वायर को याद कर लीजिएगा। इसका यूज आगे क्वेश्चन में होगा और क्वेश्चन बनाने में आसानी होगी। Square root of a perfect square by prime factorization method. अब हम लोग यहाँ पे स्क्वायर निकालेंगे, स्क्वायर रूट किसी परफेक्ट स्क्वायर नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यूज करके। अब परफेक्ट स्क्वायर नंबर का स्क्वायर रूट निकालने के लिए जो प्राइम फैक्टराइजेशन हम लोग करेंगे उसके लिए यहाँ पे तीन स्टेप लिखा हुआ है, इसी तीन स्टेप से हम लोग स्क्वायर रूट निकालेंगे। When a given number is a perfect square We find its square root by following steps. अब यहाँ पे तीन स्टेप दिया हुआ है, अब इस स्टेप को एक एक करके हम लोग समझते हैं। पहला स्टेप यहाँ हमारा है कि resolve the given number into prime factorization. अब जो हमारा नंबर दिया हुआ परफेक्ट स्क्वायर नंबर, उसको सबसे पहले हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन, उसका प्राइम फैक्टर निकालते हैं, ठीक है। सेकेंड में make pair of similar factors. और जो प्राइम फैक्टर निकालेंगे उसमें जो जो सिमिलर फैक्टर होगा उसका हम लोग पेयर बनाते हैं। और तीसरे स्टेप में क्या करेंगे, take the product of the prime factors choosing one factor out of every pair. अब जो हमारा प्राइम फैक्टर का जो प्रोडक्ट होगा उसमें से हम लोग चूज करेंगे एवरी पेयर से एक फैक्टर को, ठीक है। अब इसको हम लोग एक क्वेश्चन से समझते हैं। हमारा क्वेश्चन यहाँ पे दिया है कि find the square root of 324। इसको निकालना है स्क्वायर रूट हमको प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो सबसे पहले हम लोग इसको रिजर्व करेंगे प्राइम फैक्टर में, ठीक है। तो 324 का यहाँ पे प्राइम फैक्टर निकाला गया है, तो इसको आप लोग निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे लिखेंगे by prime factorization we get 324, ये इक्वल हो गया two multiply two multiply three multiply three multiply three multiply three. अब यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारा दो, दो का फैक्टर आ गया, दो, फिर तीन का फैक्टर यहाँ भी दो है और यहाँ भी दो है, ठीक है। तो ये दो दो का हम लोग यहाँ पे पेयर लगाते हैं और इसमें से एक को हम लोग चूज कर लेते हैं। तो देयरफॉर यहाँ पे स्क्वायर रूट 324 क्या होगा, तो इस पेयर से हम लोग एक फैक्टर को ले लेंगे, फिर इस पेयर से एक फैक्टर को लेंगे, फिर इस पेयर से एक फैक्टर को ले लेंगे और इस तीनों को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा 18। तो इस तरह से हम लोग परफेक्ट स्क्वायर नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन से स्क्वायर रूट निकालते हैं। एक क्वेश्चन और देखते हैं कि find the square root of 1764। अब इस नंबर का निकालना है हमको स्क्वायर रूट, ठीक है, प्राइम फैक्टराइजेशन यूज करके। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं, by prime factorization we get. अब यहाँ पे 1764 का हम लोग प्राइम फैक्टर निकालेंगे, ठीक है। तो इसको निकालने के बाद हम लोग यहाँ लिखे हुए हैं, इसको हम लोग प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के फॉर्म लिख दिए। अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि 2 का भी पेयर है, 3 भी पेयर में है और 7 भी पेयर में है। तो देयरफॉर 1764 इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, तो हर पेयर से हम लोग एक एक फैक्टर को चूज कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से 2 आ गया, यहाँ से 3 आ गया, यहाँ से 7 आ गया। अब इस तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा 42। अब क्वेश्चन नंबर 3 है, in an auditorium the number of rows is equal to number of chairs in each row. If the capacity of the auditorium is 2205, find the number of chairs in each row. अब इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक ऑडिटोरियम में नंबर ऑफ रो जो है वहाँ पे ये इक्वल है number of chairs in each row, means जितना रो है एक रो में उतना ही चेयर है।
If the capacity of the auditorium, और उस ऑडिटोरियम का जो कैपेसिटी है उसमें लोगों के बैठने की जो क्षमता है वो 2205 है, तो हमको इसमें फाइंड करना है कि नंबर ऑफ़ चेयर्स जो है ईच रो में कितना है, मतलब प्रत्येक रो में कितनी कुर्सियाँ लगी हुई है। अब इसका हम लोग सोल्यूशन देखते हैं, ठीक है। या मान लेंगे let the number of chairs in each row be x, मान लेंगे कि एक रो में कितना चेयर है, एक्स चेयर है, तो यहाँ पे हमारा नंबर ऑफ रोज क्या हो जाएगा, वो भी एक्स हो जाएगा क्योंकि दोनों सेम है। Then the number of row be rows equal x. अब यहाँ पे रोज़ भी हमारा एक्स हो गया और एक रो में जो नंबर ऑफ चेयर्स है वो भी एक्स हो गया, ठीक है। तो total number of chairs chairs कितना हो जाएगा, therefore total number of chairs in the auditorium, ये दोनों को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। और कैपेसिटी क्या है, but the capacity of auditorium, auditorium की जो कैपेसिटी है ये दिया हुआ है 2025 है, ठीक है। ये क्वेश्चन में गलत लिखा गया है, ये 2025 दिया, ठीक है, 2025 है। तो देयरफॉर ये एक्स स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, तो जो कैपेसिटी है इसके इक्वल कर देंगे। अब यहाँ पे इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो ये हमारा आएगा three multiply three multiply three multiply three multiply five multiply five. अब यहाँ थ्री भी पेयर में है, थ्री भी पेयर में है, फाइव भी पेयर में है, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो हर पेयर से हम लोग एक एक फैक्टर को चूज कर लेंगे। तो यहाँ three multiply three multiply five, ये हमारा आ गया एक्स यहाँ पे फोर्टी फाइव। तो लिखेंगे therefore the number of chairs in each row equal forty five, इसलिए एक रो में जो नंबर ऑफ चेयर क्या होगा फोर्टी फाइव हो गया, और नंबर ऑफ रोज क्या होगा वो भी हमारा फोर्टी फाइव हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, find the least square number divisible by each one of eight nine and ten. अब इस क्वेश्चन में हमको लीस्ट स्क्वायर नंबर बताना है जो कि डिविजिबल हो जाए इस तीनों नंबर से, एट से भी, नाइन से भी, टेन से भी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम लोग पहले इस तीनों नंबर का एलसीएम निकालते हैं। LCM of eight nine ten, ठीक है। यहाँ पे एलसीएम निकाला हुआ है, दो से डिवाइड किया गया एट को तो फोर आ गया। अब दो से क्या होता है, नाइन डिवाइड नहीं होगा तो नाइन ही आ जाएगा, और टू से हम लोग डिवाइड कर दिए हैं टेन को तो फाइव आ गया। तो ये अब फोर नाइन फाइव किसी एक नंबर से इसमें कोई भी दो नंबर डिवाइड नहीं होने वाला है, तो हमारा एलसीएम यहीं पे एंड हो जाएगा और यही इसका प्रोडक्ट हो जाएगा two multiply four multiply nine multiply five, और ये आ जाएगा हमारा थ्री हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। यही एलसीएम आ गया इस तीनों नंबर का। अब थ्री हंड्रेड सिक्सटी का हम लोग निकालेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन, तो by prime factorization we get. अब यहाँ पे थ्री हंड्रेड सिक्सटी का प्राइम फैक्टर निकाला हुआ है, आप लोग इसको निकाल सकते हैं। तो ये हमारा आ गया two multiply two multiply two multiply three multiply three multiply five. अब इसमें ये हमारा टू का एक पेयर है और थ्री का एक पेयर है, टू एक और यहाँ पे सिंगल बच गया, ये पेयर में नहीं है, और फाइव भी ये एक पेयर में नहीं है, ठीक है। तो इसमें पूछा है कि हमको लिस्ट नंबर बताना है, तो यहाँ पे लिस्ट परफेक्ट स्क्वायर नंबर बताना है। तब इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हमको इसमें एक और टू से मल्टीप्लाई करना होगा, एक और फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा, तब जाके ये दोनों पेयर में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे to make it a perfect square it must be multiplied by two multiply five is equal to ten. तो टेन से हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हेंस जो रिक्वायर्ड नंबर हो जाएगा हमारा थ्री हंड्रेड सिक्सटी मल्टीप्लाई टेन कर देंगे, यह हो जाएगा thirty six hundred. Thank you.